हाई फ्रेंट्स मैं अर्शी और आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही यूनिक स्टाइल पुआ फ्रेंट्स आप हर होली पर वही माल पुए रस वाले पुए खाकर बोर हो चुके होगे तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कीजेगा बहुत ही ज़ादा लाजवाब हुआ है ये अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने फ्रेंट्स में फैमली में ज़रूर शेयर कीजेगा ताकि वो भी इस रेसिपी का मज़ा ले पाए तो यहाँ पर मैं सबसे पहले ले लूँगी कुछ ड्राइफूट्स तो मैंने यहाँ पर काजू ले लिये हैं साथ-ाठ साथ-ाठ ही हम बड़ी बदाम ले ले लेंगे दो टीस्पून किश्मिश और एक टीस्पून पिश्टा कोई से भी ड्राइफूट्स आप अपने कॉ लेते हैं अच्छे से और ट्रांसफर कर देना है आपको एक बोल में बेसिकली मैं एक स्टफिंग रेडी कर रही हूँ यहाँ पर साथ में हमें चाहिए होगा चार टेबल स्पून मावा फिंट्स यह मावा मैंने आधी लिटर दूद से घर पर ही बनाया है घर पर आप बिल साथ के साथ यहाँ पर मैं एक चौथाई चमच एड़ कर दूँगी इलाइची पाउडर आधा मैं बचा लेती हूँ एक चौथाई चमच मैं बचा लूँगी आगे के लिए किश्मिशम एड़ कर देंगे यहाँ पर और इन सब चीजों को मिक्स करना है और अब फाइनले इसके अंदर मिठास के लिए जाने वाला है चीनी तो मैंने यहाँ पर चीनी को पीस के रखा है और दो टेबल स्पून में यहाँ पर पिसी वी चीनी आड़ कर रहे हूँ इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस मिक्षर को रख देते हम एक साइड में तब तक हम बना लेंगे पूआ का घोल तो यहाँ पर पूआ का घोल बनाने के लिए यानि पूआ का बैटर बनाने के लिए एक कप मैंने गरम दूद ले लिया है और एक कप गरम दूद म एक कप मैदा मतलब आप जिस भी बरतन से दूद ले रहे हो बस उसी बरतन से आपको मैदा ले लेना है बराबर कॉंटिटी में और इनको अच्छे से मिक्स कर लो आपको थोड़ा जादा देर तक इसको फेंटना है ताकि यह एरी हो जाए थोड़ा से इसके अंदर हवा भर जाए और अब इसके अंदर में एड़ कर रही हूँ एक चौथाई कप चावल का आटा अब मैंने यहाँ पर फ्रेश छेना ले लिया है यानि दूद को फाड़ करके छेना निकालके मैंने ले लिया है चार टेबल स्पून अगर आप छेना नहीं बनाना चाहते हो तो आप मार्केट से पनीर लाके भी उसको अच्छे से क्रश कर लो और वो चार टेबल स्पूनिया आपर एड़ कर दो इलाइची पौडर में एड़ कर देंगे एक चौथाई चमच और साथ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है बेकिंग पाउडर आधी चमची से थोड़ा कम हम बेकिंग पौडर यहाँ पर लेंगे और वो इसके अंदर में एड़ कर देंगे तो अब इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ध्यान हमें यह रखना है कि बहुत साथा रनी बैटर हमें बना कर नहीं रेडी करना है यह हमें गाढ़ा-गाढ़ा सा घोल चाहिए बहुत और अब हम इसके अंदर में एड़ करेंगे चीनी आधा कप मैंने पिसीवी चीनी ले ली है जिस कब से आप ना पोगे मैदा बस उसी कब से आपको आधा कप पिसीवी चीनी लेना है और इनको अच्छे से मिक्स करके इस तरह का गाढ़ा बैटर बना कर रेडी करना है बिल्कुल फ्लोई नहीं होना चाहिए इस तरह का गाढ़ा ही होना चाह तो आप उसमें थोड़ा बहुत मैदा मिलाकर के कंसिस्टेंसी को इस तरह से मिन्टेन कर लेना मतलब गाढ़ा बैटर बना लेना फाइनली और इस तरह का आपके पास अगर पाइप इन बैग हो तो उसके अंदर हम बैटर को ट्रांस्फर कर देंगे अगर आपके पास इस तरह का piping bag नहीं है तो आपको घवरानी की बिलकुल भी जरुवत नहीं है मैं आगे आपको बताऊंगी कि आप दूद की थैली का इस्तमाल करके भी piping bag बना सकते हो और उससे भी इस recipe को easily बना सकते हो तो यहाँ पर मैंने piping bag में भर दिया है material इसे में रख देती हूँ अभी और यह देखो मैंने दूद की थैली ले ली है इसको अच्छे से आप wash कर लो और इसके अंदर में बैटर भर दो यह भी exact वैसा ही piping bag जैसा काम करेगी तो यहाँ पर मैंने दूद की थैली में भी बैटर को भर दिया है piping bag में भी बैटर को भर दिया है मैं दोनों से बना कर आपको दिखाऊंगी कि दोनों से बहुत ही perfect पुआ बनकर ready हो जाते हैं तो सबसे पहले मैं piping bag से दिखाती हूँ आपको piping bag के age को आपको काटना है जादा बड़ा या जादा पतला hole नहीं करना है आप देख लेना मैंने कितना बड़ा hole किया है इसके अंदर में अब एक frying pan हम लेते हैं और इसमें add कर देंगे 2 टेबल स्पून घी इस recipe को घी में ही बनाना फ्रेंट्स बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और इस piping bag की help से हम बनाएंगे पूआ तो फ्रेंट्स एक बात और आपको ध्यान रखना है कि इस पूआ को बनाने के लिए या तो आप फ्लैट तवा ले लो या फ्लैट फ्राइंग पैन ले लो कढ़ाई में इतना अच्छा result नहीं आएगा तो आप इस तरह के बरतन का ही use करना फ्लैट टाइप के बरतन का और फाइनली अब इसके उपर हम करेंगे stuffing तो यहां पर हमने जो त्यार करके रखा है stuffing वो हम एक एक करके एड़ कर देंगे इसके उपर में फ्रिंट सीरेसली यह बहुत जादा यूनिक रेसिपी है बहुत जादा टेस्टी बनती है तो आपको अगर यह रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे चैनल होटन स्वीटरस होई को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्यूंकि मेरे दिमाग में इस तरह के आइडियाज आते रहते हैं और हाँ सब्सक्राइब करने के बाद आपको बिल आइकन जरूर प्रेस करना है ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालू आप तक नोटिफिकेशन जरूर पहुँचे और यहाँ पर मैं इसे पैक कर रही हूँ यानि एक लिएर हम उपर से और डाल देंगे बैटर का ताकि स्टफिंग जो है वो अच्छे से पैक हो जाए इसको फ्लिप करना है आपको सारे को हम फ्लिप कर लेंगे और फ्लिप करने के जस्ट बाद हमें इसे किसी भी चीज से प्रस कर देना है ताकि स्टफिंग पैक हो जाए आप इस तरह का मैशर यूज कर सकते हो, अगर मैशर नहीं है तो आप कर्ची, चम्मच किसी भी चीज से इसको हलका हलका दबा देना, ताकि स्टफिंग जो है वो सील हो जाए, और अब हम इसको दुबारा से फिलिप कर लेंगे, मतलब बेसिकली अब आपको इनको दोनों साइ तो आप इसको गर्मा-गर्म ही सर्फ करना, गर्मा-गर्म खाना बहुत जादा मज़ा आएगा, आप देख सकते हो, शुगर और मावा का जो मिक्शर था, वो मिल्ट होने के बाद अंदर काफी जूसी सा हो गया है, रिजल्ट बहुत आटस्टेंडिंग आएगा, बिन डरे इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो, और अगर आपके पास पाइपन बैग नहीं है, तो मैं यहाँ पर अभी आपको दिखा देती हूँ कि दूद की थैली से भी आप सेम पुवा बना कर रेडी कर सकते हो, तो देख लो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सेम रिजल्ट मिलने व उमीद करते हो, आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी है, तो फ्रेंड्स मुझे कमेंट जरूर किया, अगर आप लोग बहुत खुशी मिलती है, और नया-nया कुछ ट्राई करने की हिम्मत भी मिलती है, तो इस तरह की रेसिपी में लाती रती ह अपने चैनल पर, साथ में मैंने अल्रड़ी एक पुआ की रेसिपी डाल रखी है अपने चैनल पर, जो की है बनाना पुआ, बिहार की काफी फेमस रेसिपी है बनाना पुआ, बहुत ही सिंपल वे में बनती है, कोई चाशनी वाशनी का जंजट नी है, अगर आप देखना चाते हो रेसिपी तो उपर आई बटन पर मैं लिंक दे रही हूँ, आप वहाँ से जाके मेरी उस वाली वीडियो को भी देख सकते हो, इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, मेरे परसनल अपडेट्स के लिए, लिंक मैं दे दूंगी डिस्क्रि